Meesho से मैंने ख़रीद लिया बहुत सारा Kitchen और Diwali Decoration का सामान। चलिए आपको दिखाती हूँ क्या क्या मैंने ख़रीदा है, क्योंकि कुछ ज़्यादा ही सामान ख़रीद लिया है। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है। चलिए एक एक सामान निकालती हूँ। तो सबसे पहले मैंने ये आर्टिफिशियल पाम ट्री ख़रीदा है अपने घर में डेकोरेशन के लिए, क्योंकि रियल जब भी मैं लगाती हूँ तो मुरझा जाता है अंदर रखते ही, और ये वाला जो है वो मुरझाएगा भी नहीं, और क्योंकि ये प्लास्टिक का सालों साल चलेगा। ये वाला जो है ये मेरा दो तीन साल पुराना है और आप भी देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है। अब मैंने चेंज कर दिया है और ये भी बहुत ही सुंदर लग रहा है। इन दोनों में से आपको कोई भी चाहिए तो कमेंट में लिंक लिख दीजिएगा, मैं दोनों का ही लिंक दे दूँगी। अगली चीज़ जो मैंने मंगाई है वो है दिवाली के लिए कैंडल्स, और ये बहुत ही सुंदर कैंडल्स आई हैं। हार्ट शेप में कैंडल्स होने वाली हैं। आप इसे बर्थडे वगैरह में भी लगा सकते हैं। टोटल मुझे ये बारह कैंडल्स मिली हैं, बहुत ही सुंदर लग रही थी। वैलेंटाइन डे पे भी ये काम आ जाएंगी, तो मुझे तो बहुत ही प्यारी लगी। चलिए अगला दिखाती हूँ, अगला मैंने क्या मंगाया। तो यहाँ पे मैंने पनीर बनाने वाला मशीन कह सकते हैं आप मंगाया है, और ये स्टील का होता है, बहुत सारे लोग जानते भी होंगे इसके बारे में। तो यहाँ पे मुझे काफ़ी अच्छी क्वालिटी का ये मिला है और इसका जो प्राइस होगा वो स्क्रीन पे आ जाएगा, आप चेक कर लीजिएगा। चलिए मैं इसे खोल के आपको दिखाती हूँ किस तरह का है। ये इस तरह से चौकोर सा बॉक्स है स्टील का, अच्छी खासी क्वालिटी है। इसका जो ढक्कन है काफ़ी हैवी है और इस तरह से इसके अंदर एक प्लेट दी हुई है, जालियाँ बनी हुई है। कैसे पनीर बनाना है वो एक बार मैं आपको बता देती हूँ। दूध को आप पहले फाड़ लीजिए या फट गया है दूध, इसके अंदर डाल दीजिए और जो पानी है ना वो सारा छेद के थ्रू बाहर निकल जाएगा। इसे इस तरह से ढक दीजिए और इसके ऊपर कोई भारी बर्तन रख दीजिए। तीन से चार घंटे बाद आपका पनीर बिल्कुल सेट हो जाएगा। चलिए अगला सामान दिखाती हूँ, और ये तो बहुत ही काम की चीज़ है, मैं इसे काफ़ी टाइम से सर्च कर रही थी। ये है मलमल का कपड़ा। अक्सर जब भी हमारा दूध फट जाता है या हम पनीर वगैरह बनाते हैं, छेना बनाते हैं, तो उसके लिए हमें सूती कपड़ा चाहिए होता है मलमल का। अब मेरे पास होता नहीं है, कभी भी मैं कोई भी कपड़ा पुराना सूती का इस्तेमाल कर लेती हूँ, जिसमें कई बार कलर वगैरह भी निकल जाता है। तो यहाँ पे मुझे ये चार कपड़े मिले हैं मलमल के, बहुत ही कम प्राइस में मिल रहे थे और बहुत ही अच्छी क्वालिटी के मुझे रिसीव हुए, काफ़ी बड़े बड़े साइज़ के हैं, चार मिले हैं। और पहले भी मैंने एक बार मंगाए थे, दो मंगाए थे, बहुत ही अच्छे निकले थे। मैंने चार और मंगा लिए क्योंकि वो मेरे खो गए। तो यहाँ पे मैंने चार मंगाए, चारों ही बहुत अच्छी क्वालिटी के। रुमाल जो होता है ना उससे भी काफ़ी बड़े हैं, रुमाल तो बहुत छोटा होता है इसके आगे, समझ लो दो रुमाल आपके इतना बड़ा साइज़ है ये, और क्वालिटी बहुत अच्छी है। तो मुझे अब आसानी हो गई, कभी भी मुझे छेना बनाना होगा तो अब कपड़े इसी कपड़े को मैं इस्तेमाल करूँगी। अगली चीज़ जो मैंने मंगाई है वो दिवाली डेकोरेशन के लिए ये बल्ब है, जो कि बहुत ही कलरफुल लाइट देता है और सिर्फ दिवाली के लिए ही नहीं, इसे आप बर्थडे पार्टी वगैरह के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत ही सस्ता मिल रहा था, सौ रुपये का I think ऐसे मिला मुझे। चलिए मैं इसे लगा कर दिखाती हूँ और फिर आप देखिएगा कि आपको लेना है या नहीं। यहाँ पे मैंने इसे अपने लैम्प शेड में लगा दिया है और ये ऊपर की तरफ क्योंकि इसका मुंह है तो ये कितनी सुंदर लाइटें दे रहा है। आप इसे दिवाली पे लगाइए और फिर आपके बच्चे का या आपका बर्थडे हो तो तब भी लगा सकते हैं और डांस पार्टी कर सकते हैं। चलिए अगली चीज़ देख लेते हैं और इसके अंदर भी बहुत ही काम की चीज़ निकली है और ये है Kitchen के लिए। और ये मुझे छः सिलिकॉन लिड्स हैं। कई बार क्या होता है कि हमने कोई चीज़ कटोरी वगैरह में कोई सब्जी रखी या कोई सामान रखा, उसके नाप का ढक्कन नहीं होता है और वो अगर खुला रह जाए तो उसमें कीड़ा वगैरह कुछ भी जा सकता है। फ्रिज में भी रखते हैं तो फ्रिज गंदा हो जाता है कई बार गिरने से। तो ये जो लिड है ना, ये मुझे अलग-अलग साइज़ के छः लिड मिले हैं, छः ढक्कन हैं। इसे अलग-अलग तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। मैं इसे अभी आपको यूज़ करके दिखाऊंगी। ये किसी भी बर्तन पे आप यूज़ कर सकते हैं, जिस भी साइज़ का बर्तन हो। तो मैं आपको अलग-अलग बर्तन पे इसे यूज़ करके दिखाती हूँ। जैसे मेरे पास ये कटोरी है तो इस तरह से कटोरी पे इसे चढ़ा देंगे, ये एकदम लीक प्रूफ हो जाएगा, बिल्कुल भी इसमें से गिरने वाला नहीं है। इवन आप लंच बॉक्स देते हैं, कई बार सब्जी गिर जाती है, बच्चों की लीकेज हो जाती है तेल वगैरह की, ऑफिस में जब हस्बैंड ले जाते हैं तो इससे आप उसे कवर कर सकते हैं, जिससे कि बिल्कुल भी लीकेज नहीं होगी। जैसे यहाँ पे मैंने गिलास में लगा दिया, गिलास में दूध रखा है, लस्सी रखी है, कुछ भी रखा है, तो इस तरह से आप लगा सकते हैं और वो बिल्कुल भी नहीं गिरेगा। अगर लुढ़क भी गया ना तो भी नहीं गिरने वाला है। तो ये चीज़ मुझे बहुत ही कमाल की लगी है। ये देखिए, मैं अब थोड़ा सा ये बड़ा बाउल ले रही हूँ तो इसके ऊपर भी बहुत ही आसानी से लग जाएगा। ये देखिए, यानी कि कोई भी बर्तन आप ले लीजिए, हर साइज़ के मुझे यहाँ पे रिसीव हुए हैं। तो अलग-अलग साइज़ के बर्तनों पे आप इसे लगा सकते हैं, बड़े बाउल पे भी लगा सकते हो। तो ये काम की चीज़ है बहुत ज़्यादा और मेरे तो ये बहुत ज़्यादा काम की है। चलिए अगली चीज़ दिखाते हैं। और यहाँ पे मैंने ये ऑयल की दो बॉटल्स ली हैं। ये दोनों एक साथ ही मिली है, एक के साथ एक फ्री है। और इसके अंदर क्या ख़ास बात है कि इसके अंदर जब ऑयल रखेंगे ना, जब हम पराठे वगैरह बनाते हैं तो जब ऊपर से गिराते हैं ना तेल तो ज़्यादा गिर जाता है। जब इसके अंदर एक ब्रश दिया हुआ है जिससे आप इसे हल्का सा तेल निकाल के और पराठों पर लगा सकते हैं और बार बार आपको पलटने की ज़रूरत नहीं है। तो ये दो बॉटल्स मुझे मिली हैं, काफ़ी सस्ती मिल रही थी तो मैंने ले लिया, बहुत ही प्यारी लगी मुझे। और चलिए अगली चीज़ दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मुझे एक ये पूरा वाइट कलर का सिरेमिक का वास मिला है। अभी दिवाली आ रही है तो दिवाली पे डेकोरेशन के लिए चाहिए, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। अगली चीज़ मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मुझे ये दो दिया स्टैंड है जो कि दिवाली की डेकोरेशन में बहुत काम आने वाले कॉम्बो है, एक के साथ एक फ्री। इसमें आप दिया जला सकते हैं, बीच में पानी डाल के, फूल डाल के फ्लोटिंग वाले दिए लगा सकते हैं, तैरने वाले, बहुत ही सुंदर लगता है। चलिए अगली चीज़ देख लेते हैं और अगली चीज़ जो है बहुत ही कमाल की है, ये है एक पीतल की थाली, जिसमें पूरी पूजा की थाली है ये। इसमें हर चीज़ आपको मिल जाएगी, पूरा पीतल का सेट होने वाला है, पीतल की थाली मिली है और अभी दिखाती हूँ इसके अंदर क्या-क्या मुझे मिला है। बहुत ही प्यारी थाली, अब तक की जितनी आइटम देखी ना सबसे प्यारी है। छोटा सा ही पीतल का लोटा है इसके अंदर। आ, इसमें ना अलग से आपको कुछ झंझट करने की ज़रूरत नहीं, जब भी पूजा के लिए बैठे ना ये थाली निकाल कर बैठ जाइए, इसमें सब कुछ है। ये देखिए इसमें एक घंटी भी मिली है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी की हैवी घंटी है। और यहाँ पे दो दिए मुझे मिले हैं, यहाँ पे ये चंदन मिला है मुझे और साथ ही यहाँ पे ये अगरबत्ती स्टैंड भी मिला है। अच्छी क्वालिटी के हैं, कोई भी ऐसा नहीं है हल्की क्वालिटी का। और यहाँ पे ये चार मुँह वाला जो होता है इसके अंदर, और ये एक अच्छा खासा चम्मच मिला है। तो मतलब पूरी पूजा की थाली मुझे यहाँ पे मिली है और ये बहुत ही ब्यूटीफुल है। मैंने अपनी सासू माँ को दिखाई तो उन्हें बहुत पसंद आई, उन्होंने कहा दिवाली के लिए रख लो, दिवाली पे इसी से पूजा करेंगे। तो चलिए अगली चीज़ दिखाती हूँ। और अगली चीज़ यहाँ पे आ, मैंने कुछ फ्लावर्स ऑर्डर किए थे आर्टिफिशियल, और यहाँ पे मुझे आ, दो उन्होंने बोला था देने के लिए, इसमें लिखा था, बट मुझे एक ही रिसीव हुआ, बट बहुत सुंदर था। तो इसे मुझे थोड़ा एक्सचेंज करना पड़ेगा क्योंकि मुझे दो की बजाय एक ही मिला है। और यहाँ पे ये बहुत ही सुंदर लग रहा था, मैंने उसी वास में इसे लगा दिया और ये बहुत सुंदर है। तो चलिए अगला देख लेते हैं। और अगला जो है ये भी एक दिया स्टैंड होने वाला है, बट ये ना दो पार्ट में है, यानी कि दो फ्लोर का है। इसे ना आपको असेंबल करना पड़ेगा, इसमें सारी चीज़ें दी हुई हैं। तो मैं एक बार आपको असेंबल करके दिखा देती हूँ। कुछ इस तरह से ये असेंबल होगा, नीचे स्टैंड लगा हुआ है। और असेंबल करने का जब मैंने इसमें दिए जलाए तो ये बहुत ही सुंदर लग रहा था। तो मैं तो इसे रखने वाली हूँ और अपनी दिवाली पे सब कुछ मैं ये सजाने वाली हूँ। अगर आपको इनमें से कोई भी प्रोडक्ट चाहिए ना तो कमेंट में लिंक लिखिएगा, लिंक आपके डीएम में पहुँच जाएगा।